सत्य के अन्वेषण के लिए काशी, मथुरा, आगरा तक बवाल है, इसलिए मैं लेकर आया हूं India Ka Sawal है। नमस्कार, मैं हूं मनीष अवस्थी, हाजिर हूं आपका अपना पसंदीदा डिबेट शो India Ka Sawal लेकर। Gyanvapi Masjid को लेकर पिछले कई दिनों से तूफान खड़ा था, उस पर आज अदालत ने विराम लगा दिया। कोर्ट कमिश्नर बदलने की याचिका को कोर्ट ने खारिज कर दिया। साथ ही सर्वे का काम सत्रह मई तक पूरा करने का अल्टीमेटम यानी कि टाइमलाइन भी सेट कर दी। इसके अलावा कमीशन के काम में अड़ंगा डालने वालों पर एफ I R दर्ज करने भी कोर्ट ने आदेश दे दिए, यानी कि दंडात्मक कार्रवाई होगी। यानी Gyanvapi Masjid में जो सच दबा है, छिपा है, अब वो सामने आएगा, उसे कोई रोक नहीं पाएगा। अपने मेहमानों से बात करें, उनसे चर्चा करें, उनसे बहस करें। उससे पहले आप देखिए India Ka Sawal प्रोड्यूसर नवीन मिश्रा की India Ka Sawal की ये रिपोर्ट।
ज्ञानवापी का सच सामने आएगा, दूध का दूध पानी का पानी होगा। वाराणसी की Gyanvapi Masjid में सर्वे का काम पूरा होगा और इस सर्वे से वो सच सामने आएगा जो सैकड़ों वर्षों से दफन है, छुपा हुआ है। हालांकि विरोध खूब हुआ, मस्जिद में सर्वे न हो, लेकिन कोर्ट ने आखिरकार उस पर मुहर लगा दी। साथ ही विरोध करने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई का भी निर्देश दिया है। कोर्ट ने अपने फैसले में क्या कहा, आपको बताते हैं। सर्वे कमिश्नर को बदलने की मांग कोर्ट से खारिज। सर्वे कमिश्नर अजय मिश्रा को नहीं हटाया जाएगा। सत्रह मई तक सर्वे पूरा करने और रिपोर्ट देने का निर्देश। सर्वे के दौरान पूरे इलाके की वीडियोग्राफी होगी। सर्वे के दौरान दोनों पक्ष के लोग मौजूद रहेंगे। कमीशन की कार्रवाई में बाधा नहीं आनी चाहिए। सर्वे का विरोध करने वालों पर एफ I R करने का निर्देश।
देखिए, आदेश ये हुआ है प्लेंटिफ साइड की हमारी मेरी एक एक आर्गुमेंट को मेरी एक एक आर्गुमेंट को न्यायालय ने माना है, सही ठहराया है और उसी के अनुपालन की आदेश आज जारी कर दिए हैं। ताला खोलकर अन्यथा ताला तोड़कर वीडियोग्राफी की जाएगी, तहखाने में जाया जाएगा और ये आदेश स्पष्ट हो चुके हैं। कुछ कहने के लिए बाकी नहीं रहेगा। आठ बजे से ग्यारह बजे तक होगी। दो अन्य कमिश्नर बनाए गए हैं जो इसको सुनिश्चित करेंगे, पूरा कराएंगे और सत्रह तारीख को रिपोर्ट न्यायालय के समक्ष प्रस्तुत होगी। और यदि इसके साथ भी अवरोध उत्पन्न करने के प्रयास को न्यायालय ने बखूबी समझा और ये तक कहा है कि अगर ये सहयोग नहीं भी करता, डिफेंडेंट नंबर फोर मौजूद भी ना रहे, तो भी इसको कमीशन की कार्रवाई को पूरा करके रिपोर्ट ले आइए।
कोर्ट के आदेश के बाद सर्वे का रास्ता बिना किसी बाधा के साफ हो गया। कोर्ट ने सत्रह मई तक आदेश की तामील का निर्देश दिया। सिविल जज रवि कुमार दिवाकर की अदालत के फैसले के बाद कोर्ट परिसर में हर हर महादेव के नारे लगे, लड्डू बताशे बांटे गए।
आज काशी की धरती पर न्यायालय का फैसला आया है अपने श्रृंगार गौरी के पक्ष में। दो कमिश्नरों की नियुक्ति हुई है जो सत्रह तक जिनको फैसला देना है। हम लोग को यकीन है कि सच सच होगा, झूठ झूठ होगा, दूध का दूध और पानी का पानी होगा। सत्रह का जो फैसला आएगा वो भी हमारे पक्ष में आएगा। इसी को लेकर आज हम लोग काशी के मंदिरों में हर्षोल्लास के साथ घंटा घड़ियाल बजा के स्वागत कर रहे हैं और बाबा भोलेनाथ से, विश्वनाथ से और काशी के देवताओं से आह्वान कर रहे हैं और मना रहे हैं कि काशी और देश की खुशहाली हो और सब कुछ अपने पक्ष में आए, सब कुछ सकुशलता से हो। इसी कामना के साथ हम लोग मिष्ठान वितरण कर एक दूसरे को बधाई दे रहे हैं काशीवासी।
दरअसल पांच महिलाओं ने वाराणसी के कोर्ट में अर्जी दी। अर्जी में श्रृंगार गौरी के रोजाना दर्शन पूजन की मांग की गई। पांच महिलाओं की ओर से दायर याचिका पर बीते आठ अप्रैल को अदालत ने अजय कुमार मिश्र को एडवोकेट कमिश्नर नियुक्त करते हुए ज्ञानवापी परिसर का सर्वेक्षण कर दस मई तक अदालत में रिपोर्ट पेश करने का आदेश दिया था। लेकिन छह मई को कमीशन की कार्यवाही शुरू हुई, लेकिन पूरी नहीं हो पाई। सात मई को अंजुमन इंतजामिया मसाजिद कमेटी ने अदालत में याचिका दाखिल करके एडवोकेट कमिश्नर को बदलने की मांग की, जिसे कोर्ट ने गुरुवार को खारिज कर दिया। ब्यूरो इनपुट के साथ वाराणसी से मदन मोहन की रिपोर्ट।
दो बातें आज के फैसले से साफ है। एक तो कोर्ट कमिश्नर बदले जाने को खारिज कर दिया गया, जो अपील थी वो अदालत ने खारिज कर दी, और दूसरा ये कि सत्रह मई सत्रह मई तक आपको सर्वे रिपोर्ट देनी है, यानी वीडियोग्राफी भी होगी, सर्वे भी होगा। जी हाँ, इस पर हम अब चर्चा करेंगे अपने मेहमानों के साथ। हमारे साथ मेहमानों का पैनल है। पैनल में विनीत गोयनका, बी जे पी के नेता प्रवक्ता हमारे साथ हैं। हमारे साथ जुड़ेंगे पवन शर्मा, प्रवक्ता कांग्रेस, थोड़ी देर में। आपके टीवी स्क्रीन पर पवन जी भी हमारे साथ जुड़ चुके हैं। पवन जी, आपका स्वागत है। हमारे साथ प्रोफेसर भुवन जोशी भास्कर, प्रवक्ता समाजवादी पार्टी हमारे साथ हैं। हमारे साथ धर्म को लेकर, शास्त्र को लेकर अपनी बात रखने वाले ऐसे आचार्य शैलेश तिवारी जी, धर्माचार्य, हिंदू हिंदू धर्म पर आपकी जो पकड़ है उसको लेकर आप लगातार आते रहते हैं।
हर हर महादेव, हर हर महादेव।
आचार्य जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है। हमारे साथ हमारे अपने संवाददाता मदन मोहन, हमारे साथ मोहम्मद अनवर खान साहब, जी आप एडवोकेट हैं, अधिवक्ता हैं सुप्रीम कोर्ट।
धन्यवाद।
हमारे साथ हमारे साथ है सामाजिक कार्यकर्ता, हमारे साथ सामाजिक कार्यकर्ता के रूप में तस्लीम शेरवानी जी हमारे साथ हैं। हमारे साथ हमारे साथ आइए, इससे पहले कि बाकी मेहमानों के पास चलें, चलते हैं सीधा अपने संवाददाता मदन मोहन के पास, Kashi. Madan Mohan, Madan Mohan, how is the जोश काशी में? कुछ वर्ग में जोश है, कुछ वर्ग में हताशा, लेकिन मैं आपसे पूछना चाहूंगा, सर्वे का जो समय है, जो दिन है, वो काफी कम है। आपको लगता है कि तीन चार दिनों में ये सर्वे पूरा हो जाएगा और सत्रह के पहले अदालत पर सर्वे रिपोर्ट दे दी जाएगी? एक और चीज मदन मोहन, आखिर सर्वे का समय, क्या अदालत ने सर्वे के समय को भी अपने फैसले में लिखा है?
हाँ जी बिल्कुल सर, ये बताना चाहूँगा कि जिस तरह से आज गहमा गहमी के बीच जो है कोर्ट ने जो है आदेश पारित कर दिया और इसमें सीधे तौर पे ये कहा गया है कि ज्ञानवापी श्रृंगार गौरी मंदिर परिसर में जो वीडियोग्राफी का कार्य होना है वो पूरी तरह से कार्य को होगा। इसको लेकर के जो है कोर्ट ने कई दिशा निर्देश भी दिए हैं। उन्होंने साफ तौर पर हिदायत दी है कि कोई भी इस तरह का माहौल बिगाड़ने की कोशिश करेगा तो उस पर सख्त कार्रवाई की जाएगी, उस पर मुकदमा किया जाएगा। इंतहा है। उसके साथ ही साथ जो है उन्होंने कहा है कि जो सत्रह तारीख तक जो है पूरी भी वीडियोग्राफी और सर्वे कर करके उसका रिपोर्ट जो है ना कोर्ट को जो है ना सत्रह तारीख तक सौंपना है। इसमें उन्होंने समय सीमा भी तय की है, वो है आठ बजे से लेकर के जो है बारह बजे तक, यानी कि चार घंटे तक, तक का ये समय होगा और इस चार घंटे में जो है उनको पूरी जो है वीडियोग्राफी करनी है। साथ ही साथ अगर कहा जाए तो सत्रह से पहले इसको पूरा भी करना है। तो इस तरह से अगर कहा जाए कि तमाम भी कोई अड़चने अगर आती हैं तो उससे निपटने के लिए जिला प्रशासन को कोर्ट ने पूरी हिदायत भी दी है।
मदन मोहन मदन मदन एक छोटा सवाल, मदन एक छोटा सवाल, जहां तक जानकारी सूत्रों के हवाले से आ रही है, सर्वे का महज दस से पंद्रह फीसदी काम ही हो पाया है।
जी
आपको लगता है कि बचे पचासी फीसदी काम तीन चार दिनों में पूरा हो जाएगा और अदालत के सामने सर्वे रिपोर्ट पेश कर दी जाएगी?
जी बिल्कुल, जिस जैसा कि अभी आपने कहा है कि सूत्रों के अनुसार जो है ऐसा जो है अधिवक्ता कमिश्नर से जो है ये बातचीत हुई भी थी, तो उन्होंने साफ तौर पे ये कहा है कि जो कार्य जो अभी तक के जो हुए हैं, जो पिछले ती, तीन दिनों में जो होने थे वो मात्र दस फीसदी ही कार्य को हुआ है और अभी कहा जाए तो नब्बे फीसदी कार्य जो है अभी बाकी है। जिस तरह से कहा जाए चुनौती तो काफी बड़ी है, लेकिन अगर बिना बाधा के अगर इसे अगर किया जाता है तो इसे पूरा भी किया जा सकता है, क्योंकि जो मंदिर प्रेमाइसिस से मस्जिद प्रेमाइसिस के अंदर की जो बातें हैं, उसे जो तहखाने की वीडियोग्राफी है उन सब वीडियोग्राफी करनी है।
जी, उसे खंगाला जाएगा, सर्वे में सारी चीजें होंगी। मदन, आपकी इस ताज़ा जानकारी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपके पास लगातार सत्रह तारीख तक हम आते रहेंगे ताज़ा अपडेट के लिए। जी हाँ, इस वक्त की बड़ी खबर ज्ञानवापी के अलावा आज दो और ऐसे ही फैसले आए। जी हाँ, ऐसे ही फैसले, ऐसे मामलों में अदालती कार्रवाई हुई। मथुरा की शाही ईदगाह मस्जिद और दुनिया के सात अजूबों में शुमार ताजमहल में भी सर्वे को लेकर कोर्ट में सुनवाई हुई। मथुरा की ईदगाह मस्जिद से जुड़े सभी मामलों का निपटारा करने के लिए high court ने चार महीने का वक्त दिया है। हालांकि ताजमहल को लेकर जो याचिका कोर्ट में डाली गई उस पर उच्च न्यायालय ने सख्त रुख अपनाया। जी हां, सख्त रुख अपनाया और याचिकाकर्ता को इतिहास पढ़ने की नसीहत भी दे डाली। आपके टीवी स्क्रीन पर ये तीन तस्वीरें, काशी, मथुरा, आगरा, इन तीन तस्वीरें जो कि आज काफी महत्व रखती हैं अदालती कार्रवाई के लिहाज से। चलते हैं अपने मेहमानों के पास। हमारे साथ सारे मेहमान, मैंने जिनका तारुफ करा चुका हूं आपसे, हमारे साथ मौजूद हैं। सबसे पहला सवाल आचार्य जी आपसे शुरू करना चाहूंगा। आचार्य जी, कील कांटे अदालत ने आज हटा दिए, श्रृंगार गौरी ज्ञानवापी मंदिर में अब सर्वे होगा। आचार्य शैलेश तिवारी जी।
हर हर महादेव। मनीष जी, यह बहुत ही सुखद क्षण है। सत्य की हमेशा विजय होती है, इसलिए कहा गया है सत्य न रक्षते धर्म विद्या योगे न रक्षते। सत्य की जीत हुई है। पूरी दुनिया जानती है कि बाबा विश्वनाथ का जो मंदिर है, जहां पर आज नंदीश्वर भगवान है, उनके पूरे परिवार, भगवान शिव का पूरा परिवार उस मस्जिद के अंदर है। इसलिए और इसके साथ साथ श्रृंगार गौरी में जो उन्नीस सौ नब्बे से पहले, इक्यानवे से पहले जो लगातार पूजा होता था, तीन सौ पैंसठ दिन पूजा होता था। इसके बाद समाजवादी पार्टी की सरकार आई और एक दिन की पूजा को तय कर दिया गया, क्योंकि कारण उस समय अयोध्या राम मंदिर वाला मुद्दा चल रहा था। इसके बाद पांच माताओं ने जिस तरह याचिका दाखिल किया कि हमें तीन सौ पैंसठ दिन तक वहां पूजा करने का आदेश दिया जाए, तो अब जिस प्रकार न्यायालय का रुख हुआ है यह बहुत ही सुखदाई है। यह दर्शाता है कि सत्य की जीत हमेशा होती है। सूरज भगवान को बादल कुछ क्षण के लिए पब्लिक जनता के सामने, आम जनमानस के सामने रोक सकता है, लेकिन बादल सूरज भगवान को कभी भी जो है ढक करके नहीं रख सकता है। सच्चाई की जीत हुई है और मैं इसे बहुत सुखद क्षण मानता हूँ।
आचार्य जी, आचार्य जी जी आचार्य जी, आपके पास कुछ और सवालों के साथ आऊंगा क्योंकि हमारी चर्चा और बहस में कुछ और ऐसे सवाल उपजेंगे, जी हाँ निकलेंगे, जिस पर आपकी राय, आपके विचार जरूरी होंगे।
यह सनातन का विजय का क्षण है।
आचार्य जी आप बने रहें हमारे साथ। विनीत गोयनका, विनीत जी, अब वीडियोग्राफी भी होगी, सर्वे भी होगा, तारीख भी तय है, फाइल कब तक करना है?
आप सभी को राम राम। मुझे लगता है कि चार सौ साल पाँच सौ साल से जो हिंदुओं पे अत्याचार हो रहा था उसकी जानकारी समाज को, दुनिया को, सबको मिलेगी। किस तरह से आतताइयों ने वहाँ पे मंदिर को तोड़ा, कुशासन किया, वहाँ जोर जबरदस्ती करके वहाँ के जो कमज़ोर वर्ग था, वहाँ का जो कायर वर्ग था, उसका धर्मांतर किया और वहाँ के ज़मीन को हड़प कर उसके ऊपर एक डिस्प्यूटेड बिल्डिंग खड़ी की। मैं उसको मस्जिद नहीं कहूँगा क्योंकि इस्लाम में भी इसको मस्जिद माना नहीं जाता है जहाँ डिस्प्यूट होता है। तो ये ज़बरदस्ती का एक अतिक्रमण जो है वो किया गया था और मुझे लगता है कि उसका जो पहला स्टेप है कि उसका सर्वे हो, वो किया जाए। और भारत की जो दूसरी बहुसंख्यक समाज है, इस्लाम जो है, मुसलमान जो है भारत का, उसमें भी देखिए दो भाग है। अगर आप किसी सिया से पूछते हैं, अहमदिया से पूछते हैं, खोजा से पूछते हैं कि क्या वहाँ पे सर्वे होना चाहिए, तो भाई कहता है कि करना चाहिए, because वो नहीं मानता कि वो मस्जिद है। थोड़े बहुत मेरे भाई है जो लगता है कि उनको ये मस्जिद है और वो कहेंगे, तो मुझे लगता है सर्वे के बाद में उनका भी मन बनेगा और कोर्ट में लंबित ये प्रक्रिया ना होते हुए वो लोग हमको ये दे देंगे।
विनीत जी, विनीत जी, विनीत जी, मुझे पता है आप पढ़े लिखे प्रवक्ता हैं, आप बहुत पढ़ लिख कर आते हैं, अपने नोट्स बनाते हैं। Gyanvapi Masjid कैसे हो सकती है? ये नाम में ही मुझे ऐसा लगता है ट्विस्ट है।
देखिए, एक तो मैं आपको बताऊं कि उर्दू में या इस्लाम में कहीं पे भी ज्ञान नहीं है। मेरा कहने का अर्थ यह है कि वहाँ पे ज्ञान ये शब्द नहीं, क्योंकि ज्ञान शब्द तो संस्कृत है। तो ये जो है अतिक्रमणकारियों ने क्या किया कि एक मंदिर को लिया, तोड़ा और वहाँ के उस समय के जो समाज था, शायद वो कमज़ोर होगा या कायर होगा, उसको प्रताड़ित करने के लिए वहाँ का जो समाज था चार सौ साल पहले उन्होंने उसका नाम बदली किया। और मैं मानता हूँ कि ये Gyanvapi Masjid ना होते हुए ज्ञानवापी मंदिर है, क्योंकि सारे उसके प्रूफ्स भी है। तो ये तो गलत है कि वहाँ के लोग जो है उसको मस्जिद कहेंगे।
जी, ये क्लेम ये क्लेम मुझे ऐसा लगता है कि इस तरह से जो बातें आ रही हैं विनीत जी, मुझे लगता है वीडियोग्राफी होगी, तीन तीन कोर्ट कमिश्नर जाएंगे। एक पर विवाद था, उन पर यह कहा गया, अदालत में याचिका दायर की गई कि आप इन्हें निकाल दीजिए, हटा दीजिए। अदालत ने कहा तुम एक को निकालने की बात करते हो, हम दो और देते हैं, अगर तुम्हें लगता है कि यह पक्षपात हो रहा है तो दो और नियुक्त की गए। विनीत जी, आपसे तो एक और सवाल है, मैं आऊंगा आपके पास राष्ट्रगान को लेकर, लेकिन मेरे साथ कुछ और मेहमान हैं, उनके पास भी जाना जरूरी है। हमारे साथ पवन शर्मा जी। पवन जी, आपका मंदिर और ताले से एक बड़ा नाता है आपकी पार्टी का, आप समझ गए होंगे मैं किस बात का जिक्र कर रहा हूं। पवन जी, अदालत ने कह दिया है ताले की अगर चाबी नहीं है तो तोड़ डालो, वीडियोग्राफी होगी, सर्वे होगा।
मनीष जी, जो देखिए हमारा जो देश है वो एक संविधान के तहत चलता है और संविधान के हिसाब से अगर कोई भी निर्णय होता है तो जनता को मान्य है। इसमें किसी धर्म की, जाति की कोई बात ही नहीं है। अगर कोर्ट ने आज कोई निर्णय दिया है और जिसके ऊपर कार्यवाही होनी है तो वो शासन प्रशासन को सुनिश्चित करना है। रही बात है कि पहले जिस किसी को भी अगर कोई उसको कोई अनिश्चितताएं थी तो वो कोर्ट गए और उन्होंने कोर्ट से आदेश ले लिया। कोर्ट ने जो आदेश दिया है उसके हिसाब से उसको काम करना है। कांग्रेस तो उसमें विश्वास करती के हिसाब से कोई काम है, उनके हिसाब से जो काम है उसको किया।
जी जी विनीत जी, आपकी उंगली उठी थी, पवन जी की आवाज नहीं आ पा रही है, आप अपनी बात रखें तो मैं प्रोफेसर भुवन जोशी भास्कर साहब के पास जाऊं। विनीत गोयल।
पवन जी, आपको मैं थोड़ा करेक्ट कर दूं, कांग्रेस का विश्वास कभी न्यायपालिका में नहीं रहा। दो उदाहरण दूंगा। पहला उदाहरण है कि इंदिरा गांधी जी के खिलाफ जो वहां पे आदेश आया था उसको उन्होंने अवहेलना करते हुए इमरजेंसी लाई थी, तो ये झूठा गाना तो ना गाए कि आप लोग कोर्ट में विश्वास करते हैं। दूसरी बात, मेरे दूसरे बहुसंख्यक समाज, मेरे मुस्लिम बहन शाह बानो के पक्ष में जब निर्णय आया था तो आप लोगों ने उस पक्ष को, उस कोर्ट के निर्णय को मिटाते हुए एक कायदा लाया था और मुस्लिम बहनों को प्रताड़ना देने वाले जो वहां के जो नियम है उसको लागू किए थे। तो कोर्ट की बात तो आप ना करें, आप लोगों ने तो कोर्ट की अवमानना की है, आप लोगों ने जो जुडिशरी सिस्टम है उसको इतना डिले किया है, तो आपने तो माफी मांगनी चाहिए लोगों से कि आपने जो है कोर्ट का इतना बड़ा इंसल्ट किया है।
नहीं पता
अच्छा, एक काम करिए, अगर कोर्ट को इतना ही मानते हैं तो एक और विश्वास, एक बात कर लीजिए कि कोर्ट ने एक आदेश दिया है कि सभी भोंगा जो है, लाउडस्पीकर जो है वो टाइम से चलेंगे, इतने समय से इतने समय तक के बीच में बंद रहेंगे, तो उसके लिए भी एक अपील आप कर दें।
तो मान
हमारा अपील है ही, आप भी एक अपील कर दें कि भाई भोंगे जो है कोर्ट के हिसाब से ही चलेंगे।
नहीं, तो कानून जी मेरे कहने से, कांग्रेस के कहने से कुछ नहीं होने वाला।
अच्छा, कांग्रेस तो वैसे भी नदारत है, आपने सही कहा कि कांग्रेस के कहने से कुछ नहीं होगा, नदारत है, आजकल राष्ट्रीय राजनीति से नदारत है।
मान्य है तो लोग भी सत्तर साल तक नदारत।
पवन जी आपकी आवाज नहीं आ पा रही है, पवन जी आपकी आवाज में खामी है। पवन जी आपको हमारी आवाज सुनाई दे रही है?
जी आपकी आवाज तो मुझे आ रही है।
पवन जी आप अपनी बात पूरी करें तो हमारे साथ पैनल पर प्रोफेसर भुवन जोशी भास्कर, उनके पास भी जाऊं, आप अपनी बात पूरी करें क्योंकि आप विनीत जी की बात पर अपना आप रिबटल दे रहे थे।
नहीं नहीं, मैं तो खुद कह रहा हूं कि आप अभी कुछ, तो हम तो खुद कह रहे हैं कि आप भी सत्तर साल तक, आप भी तो जीरो थे, जीरो से आप बढ़े हैं, हो सकता है हम आगे ताकि बात।
हमारी व्यवस्था आने के बाद में न्यायपालिका की व्यवस्था आई है, कांग्रेस के समय तो न्यायपालिका व्यवस्था ही नहीं थी।
अरे विनीत जी, बीच में व्यवस्था है पहले भी, आप
कहाँ थी मुझे बताइए? साहब केस में क्या किया था आप लोगों ने? क्या आपने एक मुस्लिम महिला जो कि साठ सत्तर साल की थी उसके लिए आपने कायदा लाया था?
सवाल,
क्या आपने इंदिरा गांधी जी के लिए जो पक्ष में आया था निर्णय उसका विरोध करते हुए इमरजेंसी नहीं लाया था, आपातकाल नहीं लाया था?
मैं आपके सवाल
आप लोग तो कोर्ट को कोर्ट के प्रेमाइसेस में मर्डर करते थे यार, झूठ ना कहे तो उल्टा।
मत का डिबेट नहीं है।
आपकी कोई कोर्ट में आस्था नहीं है सब। ये तो भारतीय जनता पार्टी की सरकार आई है तो कोर्टों की सुनवाई होती है, कोर्ट के नियमों का पालन होता है, कोर्ट के आदेश का पालन होता है।
आपकी कानून व्यवस्था का जैसे आप लोगों ने आठ सालों में जो व्यवहार किया है ना, वो सबको मालूम है। आपके गृह राज्य मंत्री का बेटा सबको जीप से कुचल के निकल जाता है, लेकिन फिर भी उसको आप लोग दोबारा दिलवा देते हैं।
पवन जी पवन जी पवन जी मेरा आग्रह है कि हमारी बातचीत जो चल रही है वो बातचीत है ज्ञानवापी, और उसके साथ साथ एक और मुद्दा है।
किसका है
जो बड़ी खबर यह है कि उत्तर प्रदेश सरकार ने मदरसों में राष्ट्रगान को अनिवार्य कर दिया है।
समझिए।
हम इस पर चर्चा करने बैठे हैं पवन जी।
पवन जी की आवाज ठीक की जाए, पवन जी की आवाज में कुछ तकनीकी खामी है। पवन जी आपके पास आएंगे। प्रोफेसर भुवन जोशी भास्कर, प्रोफेसर साहब कील काटे हट गए, अदालत ने आदेश दे दिया, अब आप लोग सियासत मत करिएगा, क्योंकि पिछली बार जब अड़ंगा डाला गया तो आप लोगों पर यह आरोप लगा कि वहां जितने लोग जमा हैं Gyanvapi Masjid के सामने, उसमें आपके कार्यकर्ता भी मौजूद हैं। प्रोफेसर जोशी
देखिए, मैं कहना चाहता हूँ, आज जो कोर्ट ने फैसला किया है, उन्होंने जो टाइम अवधि तय करी है कि इतने समय तक इसकी जो जांच है वो जांच हो जाए, तो कई लोग इसमें पैनल में अभी बैठे थे, मैं सुन रहा था, धर्मगुरु को भी सुन रहा था, भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता साथी को भी बैठ रहे थे, वो जीत और हार से इसको देख रहे थे। ये जीत और हार का प्रश्न नहीं है, अभी तो फैसला भी नहीं आया है। निश्चित तौर पे जल्दबाजी होगी कुछ कहना इस विषय में। और मैं कहना चाहता हूँ, जिसके बारे में आप मनीष जी कहना चाह रहे हैं बार बार कि उसमें जो कार्यकर्ता थे आपकी पार्टी के थे, मैं कहना चाहता हूँ ऐसे जो एपिसोड है, ज्ञानवापी एपिसोड, ऐसे एक ही एपिसोड नहीं है, पूरे देश में चल रहे हैं, चाहे वो ताजमहल हो, एक जो एपिसोड जो भारतीय जनता पार्टी चला रही है इस तरह के, इसके पीछे के प्रोड्यूसर डायरेक्टर सब भारतीय जनता पार्टी।
जी, आप लोग प्रोड्यूसर डायरेक्टर हैं। विनीत जी आऊंगा आपके पास। हमारे साथ इस समय अधिवक्ता श्रीपति मिश्रा जुड़ चुके हैं। मिश्रा जी हमारे साथ सामाजिक कार्यकर्ता भी हैं, मैं आपके पास भी आऊंगा। मिश्रा जी, अदालत ने कह दिया कि आप जो कोर्ट कमिश्नर की बात कर रहे हैं उन्हें हटाया जाए, वो नहीं हटेंगे। अगर आपको लगता है कि वो एडवोकेट कमिश्नर पक्षपात कर रहे हैं तो हम उन्हें दो सहायक भी देते हैं। सत्रह तारीख तक आप फाइल करिए, यानी कि वीडियोग्राफी भी होगी और इसके साथ साथ सर्वे भी होगा। इससे आगे और बढ़ते हुए, ताला अगर चाबी नहीं है तो ताला तोड़ दीजिए, अदालत सख्त है।
देखिए, मैं आपको बहुत बहुत धन्यवाद दे, देता हूं कि आप इस विषय पर कम से कम अपने चैनल के माध्यम से देश और दुनिया के सामने सच्चाई को ले आ रहे हैं। मैं आपको बता दूं कि सिविल कोर्ट की एक प्रक्रिया होती है कि कोई भी डिस्प्यूट का मामला होगा, जमीन का मामला होगा, तो वो बिना कमीशन के नहीं होगा। कमीशन एक पहली पहली सीढ़ी की तरह होती है, क्योंकि कोर्ट डायरेक्ट जाकर के चीजों का निरीक्षण नहीं करता है। तो कमीशन के लिए कोर्ट कमिश्नर तैयार किए जाते हैं, कोर्ट के द्वारा नियुक्त किए जाते हैं, जिनकी निगरानी में जाकर के विवादित स्थल का, विवादित जमीन का, विवादित ढांचे का कोर्ट कमीशन तय करता है। जिस दिन पहले दिन अजय कुमार मिश्रा जी कोर्ट कमीशन के लिए नाम नियुक्त हुआ, वो गए, एक भारी संख्या में एक समुदाय के लोग उस वहां बाहर खड़े हो गए, दूसरे समुदाय को आपत्ति नहीं है। अरे प्रत्यक्ष को प्रमाण की क्या आवश्यकता है?
आप दिखाने दीजिए, सर्वे करने दीजिए, फोटो खींचने दीजिए, जो चीजें होंगी वो सामने आ जाएंगी। अगर आपका मस्जिद है, औरंगजेब का बनाया हुआ मस्जिद है, Gyanvapi Masjid है, तो मस्जिद रहेगी। और मंदिर है तो अयोध्या में भी आप पाँच सौ साल तक कहते रह गए कि मस्जिद है, मस्जिद है, मस्जिद है बाबर की, और बाद में कोर्ट की प्रक्रिया में ये तय हो गया कि वहां रामलला पैदा हुए, अयोध्या का मंदिर हिंदुओं के लिए जमीन। ये टाइटल की लड़ाई है।
जी, ये टाइटल की लड़ाई है, लेकिन इसमें अड़ंगा ना आए। लड़ाई शब्द में मुझे ऐसा लगता है कि आदमी उत्तेजित हो जाता है। मिश्रा जी, आपके पास
नहीं, लड़ाई देखिए, लीगल टर्म से लड़ाई अलग होती है।
जी जी <laughs> जी हाँ जी हाँ जी जी हमारे साथ अमीना शेरवानी जी है।
लीगल जो लड़ाई होती है वो लड़ाई अलग होती है। लीगल लड़ाई में कोई किसी व्यक्ति में होती जी।
अमीना शेरवानी जी है, India Ka Sawal है। यहाँ पर मंथन होता है, चिंतन होता है, बहस होती है, लड़ाई नहीं होती। अमीना जी, आवाज आ रही है आपको?
जी बिल्कुल आ रही है। नमस्कार मनीष जी।
जी नमस्कार अमीना जी, अदालत का फैसला है, ताले की अगर चाबी नहीं तो ताला तोड़ दो, वीडियोग्राफी करो, सर्वे करो और रिपोर्ट दो।
मैं आप लोगों को बिना सर्वे के ही बता दूं कि वहाँ पर श्रृंगार गौरी हैं। मेरे पिताजी के क्लासमेट, जो वहाँ का जो काशी विश्वनाथ मंदिर है उसके जो महंत होते थे, उनके भतीजे मेरे पिताजी के क्लासमेट होते थे बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी में। तो मेरे पिताजी तो वहाँ के अंदर गर्भगृह तक होकर आए हैं, महंत जी से बातचीत करके आए हैं। और मेरे पिताजी ने स्वयं महंत जी से कहा था कि ये अजीब सी मंदिरों के बीच में ये मस्जिद खड़ी हुई है, ये कुछ तालमेल नहीं बैठ रहा है। तो महंत जी ने स्वयं कहा था कि रशीद, यहाँ पे तुम्हें कौन सी चीज़ एक दूसरे से तालमेल खाती हुई नज़र आती है? हिंदुस्तान में यही खूबसूरती है कि जिसकी तालमेल भी नहीं मिलती वो भी तालमेल खा जाती है। तुम हिंदुस्तान की शक्ति पे विश्वास करो रशीद, यहाँ हर चीज़ तालमेल खाती है एक दूसरे के साथ। ये महंत जी के शब्द थे। और मेरे पिताजी ऐसे माहौल में पले बढ़े मेरे पिताजी, और आज मेरे बच्चे किस माहौल में पल रहे हैं, बड़े हो रहे। मेरे तो खैर बच्चे बड़े हो गए, मेरे तो अब नाती पोतों का वक्त आ रहा है। मैं बहुत दुख में हूँ और मैं बहुत शौक में हूँ कि कैसे हम लोग कुत्ते बिल्लियों की तरह एक दूसरे से लड़ते हैं। बिना किसी सर्वे के मैं बता सकती हूँ वहाँ पर श्रृंगार गौरी हैं, ज़रूर हैं। हिंदुस्तान एक हिंदू देश था, इस्लाम धर्म को आए हुए यहाँ पर जुम्मा जुम्मा चौदह सौ बरस हुए हैं। चौदह सौ बरस और हज़ारों बरस की सभ्यता को अगर हम मिलाएं तो इस्लाम का एक छोटा सा योगदान है हिंदुस्तान में। अब कुछ लोग उसको योगदान मानते हैं, कुछ लोग उसको मुसीबत मानते हैं, और मैं कहती हूँ वो योगदान भी है और मुसीबत भी है। जैसे कि घर में जब बालक पैदा होता है तो वो योगदान भी करता है और माँ बाप के लिए मुसीबत भी होता है। तो जो नई चीज़ आती है किसी भी परिवार में, वो दोनों चीज़ें लेकर आती है, मुसीबत भी और योगदान भी। तो इस प्रकार से अगर हम इस नज़रिए से एक दूसरे को देखें, समझें और प्रेम पूर्वक अगर हम आगे बढ़ें तो हम हर मसले का हल कर सकते हैं।
जी
हर मस्जिद के पीछे एक मंदिर है, हर मंदिर के पीछे हमारी जो सनातन संस्कृति है जिसमें हम औरतें प्रधान थीं, राज हम औरतों का था हर जगह। आपने मुझे आखिरी में वक्त दिया है बोलने का, मगर मर्दों का तो अस्तित्व ही नहीं था। हमारा धर्म प्रकृति और नारी को एक बताया गया, आप पुरुष तो अन्य हैं, तो सारी सत्ता हम नारियों की होती थी। धीरे धीरे करके पुरुष सत्ता आई, आप लोग ने हमसे सत्ता छीनी, और जब से सत्ता छीनी है औरतों से, तब से सिर्फ क्लेश, लड़ाई और झगड़ा ही हो रहा है। तो मैं तो कहूंगी कि सिर्फ हिंदुओं को क्यों, सनातन को क्यों, मेरी विरासत मुझे वापस दी जाए।
अमीना जी, अमीना जी,
मैं तो अब मर्दों से भी लड़ने के लिए आ गई हूँ कि मैं हूँ इस मेरे, ये मेरा धरोहर है, ये पूरी दुनिया।
अमीना जी, अमीना जी, ज्ञान Gyanvapi मामले में अगर आप देखें, आपने नारी शक्ति का जिक्र किया, सक्षमा निर्भया धीरा, नारी शक्ति के सामने तो सब उसकी उपासना करते हैं, और Gyanvapi Masjid में जो वादी हैं वो श्रृंगार गौरी को लेकर सारी महिलाएं ही हैं।
जी।
जी हाँ, आपके पास मैं, आपने तालमेल का जिक्र किया अमीना जी, आपने तालमेल की बात कही, लेकिन जब भी ऐसे मसले आते हैं तो सियासी घालमेल का क्या करें? मेरे लिए वक्त है एक छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के उस पार ज्ञानवापी, राष्ट्रगान, आगरा, काशी, मथुरा को लेकर ढेरों सवाल। मैं आऊंगा एक छोटे से इंतजार के बाद। ब्रेक के बाद आपका India Ka Sawal में फिर एक बार स्वागत है। हमारे साथ सारे मेहमान, हमारे साथ बीजेपी के नेता प्रवक्ता विनीत गोयनका, हमारे साथ धर्माचार्य आचार्य शैलेश तिवारी जी, हमारे साथ प्रोफेसर भुवन जोशी, भास्कर जोशी समाजवादी पार्टी नेता, मिश्रा जी अधिवक्ता हमारे साथ हैं, अमीना शेरवानी जी सोशल एक्टिविस्ट हमारे साथ हैं, पवन शर्मा जी कांग्रेस के प्रवक्ता हमारे साथ हैं। आचार्य जी, मैं आपके पास आना चाहूंगा सूत्रों के हवाले से, और जिस तरह से अभी अमीना जी भी कह रही थी Gyanvapi Masjid के साथ ये जोड़कर देखना ही गलत है, और अमीना जी ने जो कहा कि उनके पूर्वज उन्हें बता गए हैं, उनसे हमेशा चर्चा करते रहे हैं कि वहां पर मंदिर रहा है। आचार्य जी, टूटे फूटे अवशेष मंदिर के और उसके साथ साथ शिवलिंग के अलावा देवी देवताओं के टूटे हुए विग्रह तहखाने में है। यहां तक अदालत ने कहा है कि तहखाना भी खोलो।
मैं तो सबसे पहले अमीना बहन को साधुवाद करता हूं कि इन्होंने सत्य का साथ दिया है, सत्य को पूरे देश की जनता के सामने। इस्लाम धर्म में रहते हुए भी इन्होंने सत्य का साथ दिया, सत्य को दुनिया के सामने बताया है। और यह सत्य बात है कि जिस प्रकार पुरखों से इन्होंने सुनते आई हैं, उसी तरह मैं भी बाल्यकाल से पांच साल की उम्र से बाबा विश्वनाथ का दर्शन, पूजन और अभिषेक करते आ रहा हूँ। तो हमने भी यही सुनते आए हैं कि यहाँ पर जो नंदीश्वर भगवान है, नंदी जी हैं, और भगवान शिव इनके आगे इस मस्जिद में हैं। और यह मस्जिद Gyanvapi Masjid तो नाम हो गया, लेकिन Gyanvapi Masjid नहीं रहा, यह औरंगजेब के बनाया हुआ मस्जिद है। और वहाँ भगवान शिव के पूरे परिवार हैं, जिसमें गणेश जी हैं, कार्तिकेय भगवान हैं, जहाँ माता पार्वती हैं जो श्रृंगार गौरी के रूप में उनकी पूजा की जाती है। तो पूरी दुनिया जानती है कि हमारे देश में जो भी मुगल शासक लोग आए हैं वह इस देश की सभ्यता, संस्कृति, सनातन संस्कृति पर हमला किए हैं, उनको तोड़े हैं, उनको बर्बाद किए हैं, ब्राह्मणों को भी नष्ट किए हैं। जिस तरह नौमन जनेऊ, आपने कथा सुना होगा, नौमन जनेऊ कैसे कुतुबुद्दीन ऐबक ने लाखों ब्राह्मणों को हत्या करके कुतुब मीनार के पास हत्या कर दिया था। ऐसे बहुत सारे कहानियां हैं जो इतिहास है, जो वास्तविकता है। लेकिन इस देश का दुर्भाग्य है कि कांग्रेस की सत्तर साल की सरकार जो रही है, वहां पर जो वामपंथी इतिहासकार हैं उन्होंने हमारे सनातन के इतिहासों को दबा करके रखा है। हमारे देश के महाराणा प्रताप और बहुत सारे राजा, राजा चोल, राजा विक्रमादित्य, इन सब की गाथाओं और गताओं को दबा दिया गया है। और जो भी मुगल शासक हैं उनको बहुत बढ़ा चढ़ा करके, उनकी उपमा को बहुत अच्छा से बना करके इस देश की जनता के सामने परोस दिया गया है। तो आज जरूरत है हमारे जो पौराणिक आध्यात्मिक चीजों का जो वर्णन इतिहास में नहीं है, इतिहास में जोड़ने की जरूरत है।
जी
और साथ ही साथ जो हमारा पुराणों में जहाँ वर्णन है जिस मंदिरों का, उस मंदिरों को व्यवस्थित करके कानून के द्वारा उसे प्राप्त करने की जरूरत है। उन्नीस सौ इक्यानवे से पहले श्रृंगार गौरी माता के यहाँ पूजा होता था, यह वर्शिप एक्ट पे नहीं आता है क्योंकि उन्नीस सौ इक्यानवे से पहले से पूजा होते आ रहा है।
जी आचार्य जी, जी जी
इसलिए कानून के द्वारा हमें पूरा विश्वास है कि श्रृंगार गौरी के साथ साथ हमें पूरी तरह से बाबा विश्वनाथ का शक्ति और वहाँ का मंदिर प्राप्त होगा।
जी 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 आचार्य जी, आचार्य जी ऑर्डर ऑर्डर का इंतजार है। और इसके साथ साथ ये भी है कि ये तो अभी निचली अदालत है, अदालती कार्रवाई लंबी खींचेगी। आचार्य जी आपके पास आऊंगा, विनीत गोयनका जी। विनीत जी, ये क्या हो रहा है लगातार एक के बाद एक कुतुब मीनार, ताजमहल, काशी, मथुरा, ये सारी बातें, और उसके बीच में उत्तर प्रदेश सरकार ने एक सर्कुलर जारी कर दिया, मदरसों में अब राष्ट्रगान होगा। राष्ट्रवाद की अलख जगाने के लिए अगर इस देश में आप रह रहे हैं सदियों से, तो क्या सर्कुलर जारी किया जाएगा?
देखिए ना, कैसी विसंगति है कि हिंदुस्तान में ऐसे भी इंस्टीट्यूशंस है कि जिनको आदेश देना पड़ता है कि आप राष्ट्रगान करेंगे। सिनेमा घरों में होता है, लोग करते हैं, कहीं पे कार्यक्रम होता है तो कार्यक्रम की शुरुआत या अंत राष्ट्रगान से होती है और बड़ा अच्छा भी लगता है, सभी को मधुर लगता है। जब भी हम कहीं पे खड़े होकर सामूहिक राष्ट्रगान करते हैं तो मन में बड़ी हर्ष भी होती है। तो मुझे लगता है कि बड़ा अच्छा है। बाकी भी जो राज्य सरकार है कुछ सीखे उत्तर प्रदेश से, और वहाँ के भी जो मदरसा है, गत कई दशकों में हमने देखा कि मदरसाओं से जो शिक्षित बच्चे होते हैं उन बच्चों को अच्छी नौकरी नहीं मिलती है, उनको जानबूझकर उस जगह पे भेजा जाता है जहाँ पे शायद सोसाइटी से कुछ अलग उनको पढ़ाया जाता है और उसके कारण उनके ऊपर प्रताड़ना होती है और फिर सोसाइटी का भाग नहीं बन सकते। उसका पहला स्टेप है, पहला जो उसका भाग है वो है कि वो राष्ट्रगान गाए ताकि उनके अंदर भारतीयता जागृत हो और जो अलगाववाद उनके अंदर पैदा करने की कोशिश की जाती है कुछ मौलवियों से, वो दूर हो। एक बात मैं, अगर आपके परमिशन हो तो जो अमीना जी ने बोला उससे थोड़ा सा मेरा डिफरेंस ऑफ ओपिनियन है, मैं क्या उसको जाहिर कर सकता हूँ?
जी अमीना जी, अमीना जी और विनीत गोयनका जी को एक फ्रेम में किया जाए। हमारे साथ अधिवक्ता अनवर खान साहब भी जुड़ चुके हैं। आप रिबटल देना चाहते हैं जो अमीना जी ने कहा?
अमीना जी, आपने कहा कि कुत्ते बिल्ली जैसा लड़ते हैं, मुझे पूरा पूरा का पूरा विश्वास है कि जो कोर्ट में गए हैं ये पढ़े लिखे लोग गए हैं। कुत्ते बिल्ली तो वो थे जो मस्जिद के बाहर खड़े होकर विरोध कर रहे थे कोर्ट के आदेश का। तो आप कृपया हिंदू समाज को कुत्ते बिल्ली से ना समझाएं। अगर आपको चाहिए तो आप बाकी समाज को बोले, मुझे कोई आपत्ति नहीं उसके अंदर, उसके अंदर मेरा कोई ऑब्जर्वेशन नहीं। एक बात। नंबर दो बात मैं आपको एक बताऊं कि प्रताड़ना जब होती है और प्रताड़ना होने के बाद में चार सौ साल तक, पाँच सौ साल तक कोई भी इस्लामिक स्कॉलर इसको एक्सेप्ट नहीं करता है। जब कोर्ट की प्रक्रिया को देखता है तो डिफ्यूज करने के लिए, डिफरेंस करने के लिए, कंफ्यूज करने के लिए वो कहता है कि हम गंगा जमुना तहजीब में रहते हैं, ये तो साथ में रहने वाले लोग हैं, कहाँ पे आके हम आ गए? कोई साथ में नहीं आ रहे थे। तलवार के जोर पर कन्वर्शन हुआ, तलवार के जोर पर वहाँ के मंदिर को तोड़ा गया और वहाँ पे मस्जिद बनाई गई। तो आपको ये एक्सेप्ट करना पड़ेगा कि it was an atrocity which was done on that times poor people, that times incapable people. Cowards were converted with sword.
ji ji Vinod
So please accept that. Don't try to confuse us by these sweet words.
ji, देखिए आप आप मेरे आप आप मेरे आप मेरे हिंदू भाई बहनों को कायर कहना बंद कीजिए, क्योंकि कोई इंसान मजबूर हो सकता है और मजबूर को कायर कहना बहुत गलत बात है।
आप जो मीठे शब्दों में कहते हैं कि साथ में रहते नहीं है, मैडम हम तो इंसान है, कोर्ट में जो गए वो इंसान है, वो तो जो बाहर खड़े थे वो। आज आप ये बोल रहे हैं, एक आपको कबूल करना पड़ेगा कि तलवार के जोर पे कन्वर्शन हुआ था, कोई प्रेम से नहीं हुआ था कन्वर्शन। अमीना जी आपका जो अ है ना, ये तलवार के जोर पे आया था, अन्यथा आप मेरी बीना बहन थी,
मैंने कभी नहीं कहा कि कन्वर कन्वर्जन के तो कन्वर्जन के तो मैं सख्त खिलाफ हूँ, कन्वर्जन को तो बिल्कुल बैन कर देना चाहिए।
है ना, आप इसको मान लीजिए, है ना। और दूसरा ये जो है ना कि वहां पे हम सब साथ में रहते थे, कोई साथ में नहीं रहते थे, ये कबूल करिए कि वहां पे तलवार के जोर पे हुआ था और वहां पे मंदिर है और
मगर अच्छा, अब आप अब आप आप
विनीत जी, विनीत जी, विनीत जी, अमीना जी कुछ कह रही हैं।
आप लोगों ने खुशी से मंदिर देना चाहिए।
अमीना जी, अमीना जी आप अपनी बात रखें, हमारे साथ अनवर खान साहब भी आ चुके हैं।
जी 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 और हम महिलाओं को भी हम महिलाओं को भी जी मुझे मैं जवाब दे सकती हूँ जी।
अमीना जी अपनी बात रखें आप।
अब मैं विनीत भाई से ये कहना चाहूंगी कि हम महिलाओं से सत्ता कैसे छीनी गई। मातृ सत्ता होती थी पूरे विश्व में, हमको भी मार काट के, हमारे साथ नाइंसाफी करके हमारी पूरी सत्ता हमसे छीनी गई।
आइए दोनों मिलते हैं, आइए आपने मुझे भाई कहा है और मैं भाई का हक पूरा करूंगा।
ये पूरी सृष्टि हमारा मंदिर था, केवल हम एक पूजनीय चीज हुआ करते थे।
आइए साथ में चलते कोर्ट में और आग्रह करते हैं कि सुन्नी मस्जिदों में हमारी बहन जो है वो वहां पे ईमान बने, उनको भी अधिकार मिले सभी जगह जगह, जैसे जैसे सबरीमला में अधिकार मिला है वैसा अधिकार जो है वो भी मिले कि जमा मस्जिद में एक मह, जो महिला है हमारी दूसरे भविष्य की बेटी है वो वहां पे जाके जो है इमाम बने।
हाँ, तो अगर अगर मैं आज मैं आज हिंदू समाज से मैं हिंदू समाज से ये कहती हूँ कि मैं मैं हिंदू समाज से ये कहती हूँ कि एक महिला थी जिसका नाम था उमा उमा भारती। एक महिला थी उमा भारती, अगर वो ना होती तो आज राम जन्मभूमि नहीं बन रही होती। उस औरत ने कभी एक बार नहीं कहा कि मैं शर्मिंदा हूं कि मैंने मस्जिद तोड़ी। उसने कहा मैंने तोड़ी और सौ बार तोड़ूंगी, सौ मस्जिदें तोड़ूंगी।
मस्जिद नहीं तोड़ी मैडम, उन्होंने डिस्प्यूट तोड़ा, आप गलत शब्द का इस्तेमाल कर रहे हैं। उन्होंने डिस्प्यूटेड लैंड जो है वो था, वो कभी मस्जिद नहीं था मैडम, ना तो वो इस्लाम के दायरे में मस्जिद था ना कोर्ट के दायरे में था।
सारे पुरुष बी जे पी के माफी मांगते फिर रहे थे जब उनको कमीशन के सामने खड़ा किया। हम औरतों के खून पर धर्म की स्थापना होती है और हम औरतों को हमारी जगह कभी नहीं मिलती, तो हम औरतों के साथ अन्याय होता है।
आप उसको डिस्प्यूटेड लैंड बोलिए। और आइए मिलके आइए मिलकर हिंदुस्तान के दूसरे जो बहुसंख्यक समाज है, मुस्लिम समाज जो है, उसकी महिलाओं को कुछ उत्थान का बात करे, आइए उनको रेगुलराइज कराए, उनको अच्छी स्कूलों में भेजे, ना कि मदरसा में भेजे, उनको इमाम बनाने की कोशिश करे, उनको वहां पे जो उनको भी प्लेंटिफ्स बनाए।
तब आप कहाँ थे? पहले आप औरतों से माफी मांगिए, पहले आप हम महिलाओं से माफी मांगिए कि आप लोगों ने हमको रौंद कर अपनी सत्ता स्थापित की है। मैं तो माफी मांगूंगी ही मांगूंगी कि तलवार के जोर पे इस्लाम आगे आया, मगर पुरुषों को भी माफी मांगनी होगी कि उन्होंने तलवार के जोर पे औरतों को सब्जुगेट किया, औरतों के सारे हुकूक छीने।
हाँ, इस्लामिक पुरुषों ने जरूर माफी मांगनी चाहिए, मैं आपके साथ में हूं इसमें।
आप लोग को माफी मांगनी चाहिए। और इस गौ, इस श्रृंगार गौरी के मंदिर में मैं चाहूंगी कि महिला
अमीना जी,
मेरा आपसे एक आग्रह है अमीना जी, जो तलवार के जोर पे आपके नाम के आगे अ लगा है उसको हटा के और केवल मीना जी रखे, बड़ा अच्छा नाम है मीना जी।
महंत बैठे, ये महिलाओं के हाथ में दिया जाए, इसके चढ़ावे का कंट्रोल भी महिलाओं के हाथ में हो, तब मैं समझूंगी कि न्याय स्थापित हुई। अगर एक पुरुष के हाथ से दूसरे पुरुष में चला गया तो न्याय नहीं होगा।
अमीना जी, अमीना जी,
आइए फिर एक काम करते हैं, जुमा मस्जिद का जो ये होते हैं इमाम होते हैं, उनको भी बदलने की कोशिश करेंगे। आप जैसी कोई बहन वहां पे इमाम बने ताकि अच्छी बातें करें।
बिल्कुल उनकी घर वापसी कीजिए। यहाँ पर इस देश में बाहर से मुट्ठी भर मुसलमान आए थे, निन्यानवे प्रतिशत मुसलमान सब हिंदू हैं।
जी
धर्म परिवर्तन चाहे तलवार की जोर पे हुआ हो या लालच की वजह हुआ हो या कुछ एकाध को इस्लाम अच्छा लग गया हो हुआ होगा, घर
जी अमीना जी, इस बात का जिक्र, अमीना जी, अमीना जी आप जो कह रही हैं,
किसी को अच्छा लगा हो
वापसी कीजिए मैसिव
अमीना जी,
ऐसा तो मेरे पास प्रमाण
स्केल पे।
अमीना जी, विनीत जी, विनीत जी, मुझे पता है आप महाराष्ट्र से आते हैं, नागपुर से आपका ताल्लुक है।
नहीं है।
अमीना जी जो कह रही हैं, अमीना जी मुझे याद आता है संघ प्रमुख मोहन भागवत ने भी कहा था कि मुसलमानों का जो डी एन ए है उसका कहीं ना कहीं हिंदुओं से सीधा रिश्ता है। हमारे बीच विनीत जी थोड़ी शांति, अमीना जी आप भी थोड़ा शांत हो जाएं, आप भी थोड़ा शांत हो जाएं।
बिल्कुल है, इसमें भी इसकी भी कोई सर्वे करने की जरूरत नहीं है, ये भी जग
हमारे साथ अधिवक्ता
मैं अगर आप पहले परमिट करें, केवल
जाहिर बात है।
विनीत जी, जी
दस सेकंड का मुझे समय दे। अमीना जी, मैं हम नागपुर से आते हैं, वहाँ संतरा होता है हरा रंग का, थोड़ा से छिली अंदर से भगवा निकलता, बड़ा मीठा होता है, रसदार होता है,
अब मुझको संतरे भेजना मत भूलिएगा, आप मेरे भाई बन गए हैं, मुझे संतरों
है ना। थोड़ा छीलना पड़ेगा,
विनीत जी,
की पेटी चाहिए
अंदर सभी लोग
विनीत जी, विनीत
अगले सीजन में,
भगवा है अंदर से,
जी, विनीत जी, तार्किक तौर पर आपने नागपुर की पहचान बताई संतरे की, उसमें खटास भी है और मिठास भी है।
हाँ अंदर से पूरा भगवा होता है, बाहर से भले हरा हो,
वैसा ही मेरा ये इंडिया का सवाल है, वैसा
और मुझे
छीलना पड़ेगा,
ही मेरा इंडिया का सवाल है,
खटास मिठास दोनों पसंद है।
थोड़ा छीलना पड़ेगा।
मेरा India Ka Sawal है। हमारे साथ अधिवक्ता मोहम्मद अनवर खान साहब हमारे साथ हैं। खान साहब, आप थोड़े विलंब से आए लेकिन आप आए। मेरा सवाल आपसे, अदालत ने कह दिया आप कोर्ट कमिश्नर हटाने की बात कर रहे थे, एक नहीं अब तीन करेंगे। सत्रह तारीख तक आपको सर्वे रिपोर्ट देनी है, वीडियोग्राफी भी होगी, ताले खोले जाएंगे अगर चाबी दी गई तो, अड़ंगा अगर किसी ने लगाया तो दंडात्मक कार्रवाई होगी, और इसके साथ साथ अगर ताले की चाबी नहीं दी तो तोड़ा भी जा सकता है।
मैं बोलूं?
जी खान साहब आप ही से।
तो देखिए, ये जो पूरा प्रोसेस चल रहा है, इस प्रोसेस में प्रोसेस का दुरुपयोग हो रहा है। ये जो इशू है, जिस इशू पर आज हम यहाँ बात कर रहे हैं, या जिस इशू को गरमाया जा रहा है, या जिस इशू को राजनीति का एक हिस्सा बनाया जा रहा है और जिसको हिंदू मुसलमान करके कहा जा रहा है, ये बहुत निंदनीय है। और और हर ऐसे समाज को जो सोच समझ वाला है, जो इन चीज़ों को समझ सकता है, उसको निंदा करनी चाहिए इसकी। मैं कहना ये चाहता हूँ कि नाइनटीन थर्टी सेवन है, नाइनटीन फोर्टी टू है। नाइनटीन थर्टी सेवन में लोअर कोर्ट ने एक डिसीज़न दिया, नाइनटीन फोर्टी टू में high court ने एक डिसीज़न दिया, और वो high court का डिसीज़न, वो high court का ऑर्डर, उसमें सारी चीज़ें लिखी हुई हैं। उसमें श्रृंगार गौरी भी है, उसमें वो डिसाइडेड है, उसमें दोनों पार्टीज़ मौजूद हैं, उसमें मंदिर भी है, उसमें मस्जिद भी मस्जिद भी पार्टी है, वो डिसाइडेड है और वो डिसाइडेड आज तक डिसाइडेड है वो। अब जब वो डिसाइडेड है, उसके बीच में प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट है, मतलब आप ये अस्सी साल में आप कहीं नहीं थे, आपको ये नहीं पता चला कि उसमें तहखाने में क्या है, आपको ये भी नहीं मालूम कि उस अस्सी साल में आपका जो right of right of worship था वो कहाँ गया। आप अचानक अस्सी साल के बाद ये बात कहते हैं कि साहब हमारा वहाँ पर राइट है, हमारे देवता हैं, हमारी ये है, तो आप कुछ भी क्लेम कर सकते हैं।
मगर मेरे भाई, अगर हिंदू बेखबर थे अस्सी साल तक, तो अब हम मुसलमानों को तो खुश होना चाहिए कि अब हिंदू बेखबर नहीं है।
मुझे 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 अपनी बात मुझे मुझे मैडम मुझे अपनी बात पूरी करने दीजिए।
अगर हिंदू भाई बहन अपने धर्म का पालन करें तो हमें क्या आपत्ति है?
मैंने अभी एक मिनट मैंने अभी एक मिनट बोला है।
हमें तो खुश होना चाहिए कि वो अपने धर्म का पालन करने लगे।
हिंदू हिंदू भाई हिंदू भाई हिंदू बहन हिंदू भाई हिंदू भाई हिंदू बहन के जज्बात सराहनीय हैं।
अगर अभी तक बेखबर थे तो वो उनका दोष है, अब वो बेखबर नहीं है तो हमें तो खुश होना चाहिए, उनकी सहायता करनी चाहिए, उनके साथ सहयोग करना चाहिए।
अरे आप आप कानून आप कानून को सुनने के लिए तैयार नहीं है, आप समझने के लिए तैयार नहीं है।
हम उनकी मुखालफत क्यों कर रहे हैं? हमारे अपने भाई हैं, वो जागृत हुए हैं, तो हमें हम उनको कचहरी में क्यों नचवा रहे हैं प्रेम पूर्वक?
यहाँ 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 इशू यहाँ यहाँ इशू मेरे
जब हमको मालूम है कि श्रृंगार
खान
मेरे और आपकी
गौरी माता है
साहब मैं एक बात
पर्सनल लड़ाई का नहीं
यहाँ पर,
आपको बोलना चाहूँ।
है।
खान साहब एक बात सुनेंगे?
तो हम क्यों नहीं उनको उनकी पूजा करने दे सकते?
मीना मैडम एक मिनट में खान
मुझे
हमारे ऊपर कौन सी कयामत ढा जाएगी अगर उन्होंने पूजा कर ली अपनी?
साहब से बात करता हूं।
आप मुझे अपनी बात पूरी करने देंगी?
खान साहब आपसे एक दरख्वास्त करूं?
मेरे ख्याल से आपके पास कोई बात ही नहीं है पूरी करने
मैं
खान साहब मैं बीच में बोलूं?
की।
आपको आपको कोर्ट के ऑर्डर आपके आपको कोर्ट के ऑर्डर का एहतराम नहीं है।
जब वहां श्रृंगार गौरी माता जी हैं, आपको क्या ये बात मालूम है?
आप कोर्ट का ऑर्डर नहीं जानती हैं क्या होता है।
आपको क्या ये बात मालूम है कि काबा शरीफ में तीन सौ साठ मूर्तियां थीं और हमारे नबी वहीं पर नमाज पढ़ लेते थे, उन्हें कोई आपत्ति नहीं थी मूर्तियों पे, और हमें भी कोई आपत्ति मूर्तियों पे नहीं होनी चाहिए।
हम लोग Gyanvapi मस्जिद पर बात कर रहे हैं, काबा शरीफ पर बात नहीं कर रहे हैं। आ, हम यहाँ हम यहाँ इंडिया में हैं, हम इंडिया में हैं, हिंदुस्तान में रहते हैं, हिंदुस्तान के कानून को मानते हैं। मक्का में क्या हो रहा है उसके लिए हम जवाबदेह नहीं हैं।
तो हिंदुस्तान की तौहीन मत कीजिए, हिंदुस्तान की सभ्यता और संस्कृति को समझिए, हिंदुस्तान की तौहीन करना बंद कीजिए। हिंदुस्तान एक सहिष्णु देश है, इसका ये मतलब नहीं कि आप उसको रौंदते चले जाएं। आप ये बात भी समझ लीजिए। हमारा इस्लाम साफ साफ कहता है कि जहां पर डिस्प्यूट हो वहां पर हमारी मस्जिद नहीं हो सकती। लांछन मात्र ही काफी काफी है हम लोगों के लिए।
आप आप इस्लामिक स्कॉलर नहीं हैं, आपके मुंह से आपके मुंह से ये बात अच्छी नहीं लगती है।
लांछन लग गया कि डिस्प्यूट है, चाहे सच्चा डिस्प्यूट हो न हो।
आप इस्लामिक स्कॉलर नहीं हैं, आप इस्लामिक अथॉरिटी नहीं हैं।
मेरे मुंह से और कौन सी बात आपको अच्छी लगेगी कि मैं हिजाब पहन लूं आपको अच्छा लगेगा?
आप आप मत बोलिए ये बात। हाँ,
मैं अल्लाह अकबर चिल्लाऊं आप मुझे शेरनी घोषित करें, ये आपको अच्छा लगेगा?
वो आपका राइट है, आप अल्लाह अकबर चिल्लाइए या जय जय राम चिल्लाइए, हमारी लड़ाई ये नहीं है यहाँ पर।
क्या बिहेवियर चाहिए आपको मुझसे? आपको क्या बिहेवियर चाहिए मुझसे? ये मर्दों की पुरानी आदत कि औरतों को एक टाइप कास्ट कर दें कि ऐसी औरत हमें पसंद है और वैसी औरत हमें नहीं पसंद है, हम आपकी पसंद के लिए नहीं आए
हम औरत और मर्द की यहाँ पर बात ही नहीं कर रहे हैं, हम यहाँ
अमीना जी, अमीना जी, अमीना
हैं इस दुनिया में।
कानून की बात कर रहे हैं, हम Gyanvapi Masjid
जी, खान साहब, खान
मैं बीच में आना चाहूंगा, एक बात कहना चाहूंगा
पर बात कर रहे हैं, हम श्रृंगार गौरी पर
खान
खान
बात कर
साहब, खान
साहब, मैं
रहे हैं।
साहब, खान साहब, खान साहब,
एक एक छोटा रिक्वेस्ट करता हूं। खान साहब मैंने बड़े खान साहब मैंने बड़े अदब से आपको सुना
आप पता नहीं कहाँ चले जाते हैं।
हर धर्म को
पूरा।
मीना बहन जरा दो मिनट के लिए रुकिए, मैं कुछ खान साहब से सवाल पूछूंगा।
सत्ता ने खत्म कर दिया है असल में।
खान साहब आपने, Khan साहब जरा एक मिनट, मैं बहुत सब्र से सुना, मुझे दो सेकंड के लिए सुन लीजिए please.
मुझे अपनी बात sir sir please sir sir please sir sir please, पहले मुझे मुझे अपनी बात पूरा करने, अगर आप मुझे पूरी आप मुझे अगर आप अपनी बात पूरी नहीं
You are very learned sir, sir you are very learned person, sir you are very learned person, you have been speaking for last,
मैं ये चाहूं
करने देंगे तो मैं आप उसमें आप
एक बार मुझे आपको
P C R P C R Mohammad Anwar Khan साहब और विनीत गोयनका को एक फ्रेम में लाया जाए।
please आप please
खान साहब आपने कहा कि कोर्ट की
गोयनका साहब से मेरी
मैं यहाँ
बात मानेंगे, तो मैं दो
गोयनका
कहती हूँ सिर्फ
सवाल आपको पूछता हूं।
साहब से मेरी ये रिक्वेस्ट है कि आप
ज्ञानवापी क्यों, हम
क्या
मुझे जिस बात
सारी मस्जिदें क्यों
शाहबानो के साथ में जो
के लिए मैं यहाँ पर
नहीं लौटा देते
हुआ था कोर्ट में,
आया हूँ, जिस
हिंदू भाइयों को?
उसके
हमारे
बात के लिए मुझे बुलाया
बाद में जो
अपने ही तो हैं,
गया है, अगर वो बात पूरी नहीं करने
हुआ वह गलत हुआ क्या, इसके ऊपर
पराए तो है नहीं।
दी जाएगी मैं चला जाऊँगा यहाँ से, मुझे शौक नहीं है।
आपकी एक टिप्पणी होनी चाहिए। मुझे बताइए शाहबानो के लिए सुप्रीम कोर्ट ने क्या बोला था?
विनीत जी विनीत जी विनीत जी खान साहब पहले पड़ाव में नहीं थे, बहस के बहस बह, बह,
आप यहाँ शाहबानो केस नहीं है, यहाँ Gyanvapi Masjid है,
सही है, तो मतलब शाहबानो के
बहस के पहले पड़ाव
आप उस पर बात कीजिए।
लिए
में विनीत जी
आप
सुप्रीम कोर्ट ने जो
विनीत जी
आप
ऑर्डर दिया उसको
विनीत जी
आप
भाइयों को दे
मानना नहीं है,
विनीत जी विनीत जी
दें।
आप यहाँ पे
सुप्रीम
विनीत जी
धार्मिक
कोर्ट ने जो लाउड
खान साहब
लड़ाई क्यों लेकर बैठे हैं?
स्पीकर के लिए बोला
को खान साहब को बोलने दिया जाए, खान साहब अपनी बात रखें। विनीत जी विनीत जी अमीना जी, पवन शर्मा जी, प्रोफेसर भुवन भास्कर जोशी, सबके पास आऊंगा, आप अपनी बात रखें खान साहब। इसमें एक मेरा अडेंडम है, अडेंडम है राष्ट्रगान को भी मदरसों में अनिवार्य कर दिया गया है। खान साहब।
देखिए, देश संविधान से चलता है, देश कानून से चलता है। अदालतें कानून की पाबंद होती हैं। अगर अदालत ने nineteen forty U P Allahabad high court ने नाइनटीन फोर्टी टू में कोई ऑर्डर दिया है, कोई ऑर्डर दिया है तो आप लोगों को वो देखना चाहिए और वो पढ़ना चाहिए।
नहीं, नागरिक भी पाबंद होता है कानून का। नागरिक अगर कानून नहीं मानता है तो पुलिस का डंडा होता है और म्युनिसिपालिटी का जे सी बी होता है सर। वो तो कानून तो नागरिक को भी पालना पड़ेगा, केवल कोर्ट नहीं होता है।
नाइनटीन फोर्टी टू में अंग्रेजों का राज था, अंग्रेज
जिन्होंने नहीं माना उनको पुलिस
विनीत जी
हर जजमेंट
से डील कराना पड़ेगा,
विनीत जी विनीत जी विनीत जी विनीत जी अमीना जी अमीना जी खान साहब को बोल लेने दीजिए।
हिंदू और मुसलमान,
मेरे दो सवाल है अमीना जी, आपके पास आ रहा हूं।
खान साहब अंग्रेजों की गुहाई दे रहे हैं, बताइए।
नहीं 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 अमीना जी अमीना ji let her let the learned counsel let the learned counsel Amina ji let the learned counsel put his point first.
अंग्रेजों के जितने भी आए थे judgement, वो हिंदू और मुसलमान को लड़ाने के लिए आए थे।
Khan साहब।
देखिए, कोर्ट जब कोई जजमेंट देती है तो वो फैक्ट्स पर देती है, वो सारे तथ्यों को सामने रख कर देती है और उसके सबको उसका पाबंद बनाती है।
जैसे शाहबानो केस में भी दिया था।
ये शाहबानो केस में भी दिया था, हमें उसका एहतराम करना चाहिए, हमने उसका एहतराम किया, हमने उसको सुना।
तो आप उस आप ये मानते हैं कि शाहबानो के साथ में जो है गलत हुआ, आप ये मानते हैं कि उस समय की सरकार ने जो सुप्रीम कोर्ट के निर्णय को जो पलटा था वो गलत किया था। मेरे एक मुस्लिम बहन को जानबूझ के प्रताड़ना दी गई थी, इसका आप कंडेम करते, बरोबर है? You will agree with me. Court ने निर्णय दिया था शाहबानो को कंपेंसेशन देने के लिए।
आप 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 एक बार Gyanvapi Masjid पर तो बात कर लीजिए, जो ऑर्डर है।
नहीं, पहले शाहबानो पे बता दिया आप कोर्ट की दूसरी बात है, कोर्ट ने कहा था कि लाउड स्पीकर इतने बजे से इतने बजे तक बंद करे, उसके बारे में एक अपील करते,
अब शाहबानो शाहबानो तो डिसाइड हो चुका है, शाहबानो में हम यहाँ हम
विनीत जी
आप
यहाँ शाहबानो केस के लिए
विनीत जी
वो अपील ही नहीं करते खान साहब,
नहीं आए हैं।
विनीत जी विनीत जी विनीत जी
बड़ा
आप
विनीत जी बात निकलेगी तो दूर तलक जाएगी।
ट्रांजैक्शनल है ये तो साहब।
खान साहब अपनी बात कर लें। विनीत जी आप और अमीना जी से ही मैं सवाल लूंगा, हमारे साथ और दो पैनलिस्ट।
देखिए देखिए अवस्थी साहब, मामला दो दो चार की तरह बिल्कुल क्लियर है। कोर्ट ने कोर्ट high court ने एक जजमेंट दिया, उसके बाद से उसमें स्टेट पार्टी है, स्टेट के पास उस तहखाने की चाबी है, आज भी चाबी है।
वहां मंदिर ये भी क्लियर है।
स्टेट ये बताएगी कि उस वक्त उसमें क्या रखा था तहखाने में। स्टेट स्टेट ने अगर अपने पास चाबी रखी है, स्टेट के लिए ऑर्डर हुआ है, स्टेट उस वक्त पार्टी थी, तो स्टेट बताएगी ना कि स्टेट ने चाबी ऐसी तो नहीं रख ली, उसका कभी रिकन्सिलेशन भी हुआ होगा।
तो खान साहब आप कंडेम करेंगे जो लोगों ने बाहर जो कोर्ट की प्रक्रिया को रोका तो उनको कंडेम करेंगे कि नहीं करेंगे? जैसे अमीना जी ने कहा कि जो बाहर खड़े थे वो कुत्ते बिल्ली है, मैंने नहीं कहा, लेकिन वो आप एग्री करेंगे कि नहीं?
कोर्ट की प्रक्रिया कोर्ट की प्रक्रिया कोर्ट की प्रक्रिया तो जनाब आप भी सुनने के लिए तैयार नहीं है। यहाँ पर कोर्ट की प्रक्रिया की बात कौन करता है?
हम तो सुनने के लिए तैयार थे, हम तो शाहबानो केस में भी सुनने को तैयार थे साहब, हम तो लाउड स्पीकर के केस में भी सुनने के लिए तैयार थे, हम तो आज भी तैयार है।
हम लोग तो हर चीज़ को हम लोग हम लोग तो हर चीज़ को हिंदू मुस्लिम हिंदू मुस्लिम और राजनीति की तरह से देखते हैं।
हम कहते हैं कि सर्वे होने दीजिए, आप और हम भी चले अपने वहां पे जो भाई उनको समझाए कि भाई कोर्ट की प्रक्रिया हो, वहां पे सर्वेयर जाए, सर्वेयर पूरे रिकॉर्ड्स पे लाए और लोगों के समय तथ्य आए।
आ, उसको भी समझ लीजिए आप, उसको भी समझ लीजिए। कोर्ट ने जो ये ये जो बाईपास करके आपने पूरे सिस्टम को एक बाईपास करके जब high court, yes high court ने बयालीस में दिया, हाई वो इकतीस मई इकतीस मई दो हज़ार बाईस तक आज भी वो एग्जिस्ट करता है, जो इलाहाबाद हाई
कहाँ बाईपास किया?
जी जी
कोर्ट ने जिसको रिन्यू किया था।
तो सुप्रीम कोर्ट ने जो ऑर्डर्स दिए थे वो भी तो एग्जिस्ट
जी
high court
करते हैं।
जी
ने high court ने Gyanvapi Masjid
भोंगे के बारे में, लाउड स्पीकर के बारे में, उसके
जी
Gyanvapi मस्जिद का राइट मानते हुए हाई इलाहाबाद high court ने Gyanvapi Masjid का राइट मानते हुए इकतीस मई दो
बारे में भी बोलिए। फिर वो तो आप बोलते नहीं, वहां बड़े कन्वीनियंटली बोलते कि नहीं वो हमको मानना नहीं है।
जी
नहीं,
हज़ार बाईस तक के लिए बंद
जी
निर्णय कहाँ दिया कोर्ट ने?
किया है।
कोर्ट ने केवल
विनीत जी, विनीत
जो
सर्वे करने के लिए बोला है।
जी,
जो पांचों पेटिशनर जो
आप सर्वे करने
खान,
आप
के लिए बाहर दंगाई को
विनीत
जो आप पांचों
भेजेंगे?
जी, विनीत जी,
इस्लाम इतना अच्छा
पेटिशनर चारों
विनीत
धर्म
पेटिशनर जिसमें एक ने
जी,
है, क्या दंगाइयों का
विड्रॉ कर लिया है,
विनीत जी,
धर्म थोड़ी कि दंगाई वहां पे पहुंचेंगे?
वो भी अब एक पेटी एक पेटिशनर दिल्ली में रहते हैं, वो क्या वहाँ पूजा करने जा रहे हैं, उनका वहाँ पर कौन सा राइट है?
विनीत जी, नहीं नहीं खान साहब, मेरा एक छोटा सवाल, मेरे साथ और भी पैनलिस्ट हैं, उनके पास जाना है।
ये petitioner has a right to petition in India anywhere sir.
खान साहब, मदरसों में राष्ट्रगान सरकार ने ऐलान किया है, यूपी सरकार का सर्कुलर आया है कि अब राष्ट्रगान गाया जाएगा मदरसों में।
मदरसों में तो गाएंगे जाएंगे और स्टूडियो में भी चाहिए तो आप लोग, हम लोग कर लेंगे।
खान साहब,
खान साहब मेरे सामने खड़े होकर कर लेंगे,
खान साहब
ये अभी अभी नहीं, आपत्ति सरकार का कोई भी आदेश आएगा उसका आकलन कानून के अनुसार किया जाएगा और अगर उसको
खान साहब को कोई आपत्ति नहीं है।
मनीष जी, मैं एक बात
ज़रूरत पड़ी तो उसको
जी, आ
कहना चाहता हूँ।
चैलेंज किया जाएगा, उसको चैलेंज किया
रहा हूं, मिश्रा जी आ रहा हूं जी
जी
जाएगा। अब
जी, चैलेंज किया जाएगा।
इसको चैलेंज करने की
सरकार का
आप
क्या जरूरत है? खान साहब,
अगर
आप अदालत के इस
आप राष्ट्रगान को
सरकार का सरकार का
फैसले को भी चैलेंज करेंगे?
चैलेंज करेंगे? क्या बात है, राष्ट्रगान को क्यों चैलेंज करेंगे सर आप?
आप आप निचली अदालत के इस फैसले को चैलेंज करेंगे आगे हायर अपील कोर्ट में?
एग्जैक्टली
आप आप ऊपरी अदालत में जाएंगे। हमारे साथ मिश्रा जी हैं, श्रीपति मिश्रा, आपकी उंगली उठी थी, मेरे पास और भी सियासी मेहमान हैं, उनके पास जाना है क्योंकि मुझे बहस खत्म करनी है।
जी
मिश्रा जी
देखिए मनीष भाई, मैं एक चीज आपसे कहूंगा कि ज्ञानवापी मामले को, श्रृंगार गौरी के दर्शन के मामले को प्र, प्र, तमाम तरीके से मुस्लिम पक्षकारों के द्वारा उसको रोकने का प्रयास किया गया कि किसी तरीके से वो रुक जाए, लेकिन उसमें इन लोगों ने दलील भी दिया कि गंगा जमनी तहजीब, बनारस की आबो हवा, और उसके बाद कुछ नहीं मिला तो कोर्ट कमिश्नर के ऊपर इन्होंने प्रश्न चिन्ह उठा दिया। मैं आपको ये साफ कर दूं, कोर्ट कमिश्नर जो होता है वो कोर्ट का प्रतिनिधि बन करके कोर्ट की तरफ से भेजा जाता है। सिविल के किसी मामले में सिविल के किसी मामले में ये पहली सीढ़ी होती है कि कोर्ट कमिश्नर जाकर के उन चीजों को देखता है और वो रिपोर्ट कोर्ट के सामने सबमिट करता है, जिसके बाद ट्रायल शुरू होता है। और मैं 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 ये बता दूं कि जिस दिन ट्रायल शुरू हुआ, जिस दिन ट्रायल पूर्ण तरीके से
जी
अरे भाई, अरे सर ये क्रिमिनल केस नहीं है,
बेंच पे आ जाएगा, जज के सामने टेबल पे आ जाएगा।
जी, मिश्रा जी, मिश्रा जी, खान साहब, खान साहब,
इसमें ट्रायल नहीं होता है, ये सिविल केस है।
जी जी
मेरे साथ एक पैनलिस्ट हैं प्रोफेसर जोशी। प्रोफेसर जोशी, चूंकि मुझे बहस खत्म करनी है, वक्त कम है, ये बहस लंबी चलेगी, आने वाले कई दिन महीनों तक चलेगी, क्योंकि मुद्दा एक नहीं है, काशी, मथुरा, कुतुब मीनार, ताजमहल, ऐसे बहुत सारे मुद्दे, और खासकर काशी को लेकर सत्रह तारीख के पहले रिपोर्ट देनी है। जहां तक बात की जाए, आखिर प्रोफेसर जोशी सियासत ना हो, तालमेल बना रहे। अमीना जी ने भी कहा ये सियासी घालमेल मत करिएगा।
देखिए, मैं कहना चाहता हूँ आपके चैनल के माध्यम से, यहाँ पर जो तीन पैनलिस्ट है, अभी कोर्ट में जांच चल रही है, लेकिन इन्होंने तीनों ने यहाँ पर फैसला सुना दिया, चाहे वो धर्मगुरु हो, चाहे हमारे पास भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता हो, या आदरणीय बहन जी जो यहाँ पे बैठी है इन्होंने।
आपको कोई डाउट है क्या वहां पे मंदिर नहीं है?
और और मुझे और एक मिनट पहले मुझे let me complete sir, मैं आपसे कह रहा हूँ भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता।
ये तो कोर्ट डिसाइड करेगी कि मंदिर है वहाँ पर या मस्जिद
तुष्टिकरण
और
है।
आपको डाउट है तो बता दें,
करके लोगों को भड़काओ।
ये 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 आप ये आप और हम थोड़ी डिसाइड करेंगे।
और और मैं बताना चाहता हूँ आपके चैनल के माध्यम
और आप कैसे बोल सकते हैं
भुवन जोशी
से,
कि वहां पे मंदिर
जी,
हम हम
नहीं है? कोर्ट कमिश्नर को
यहाँ पर देश में कोई
हम कभी नहीं
जाने दीजिए।
कानून है कि नहीं है?
कोर्ट डिसाइड करेगी
आपकी
सुभाष
क्या आपत्ति है
आप
पार्टी
टंडन
आपको कोर्ट
का
को आरती
कमिश्नर जाने में?
संस्कार रहा है,
क्या, पढ़े
कोर्ट डिसाइड कर रही
इसीलिए
लिखे को
है, आप
काम तो आपने
फारसी क्या।
और हम
कोर्ट
करने ही नहीं
आपकी
कमिश्नर
डिसाइड नहीं
दिया।
क्यों नहीं
करेंगे।
पार्टी का
जाएगा?
यहाँ पर जो कुत्ते बिल्ली
संस्कार रहा है।
आपत्ति आपको होने चाहिए। जो लोग बाहर खड़े होकर दंगा
शब्दों का प्रयोग एक
कोर्ट
कर रहे थे,
समुदाय के लिए कर रही है, हम इन
कमिश्नर के ऊपर आप सवालिया
जो लोग कोर्ट के आदेश को
शब्दों की
निशान
और मैं आज आपको
निंदा
उठा रहे
बता
करते हैं।
मानने को तैयार नहीं थे, उन पे
देता हूँ,
इसके साथ साथ हम कड़ी
आपत्ति होनी चाहिए।
सुप्रीम कोर्ट में हमारा ही
निंदा करते हैं
कोर्ट
प्रोफेसर
विजय प्राप्त होगा।
के
भारतीय जनता
साहब, आपको आपत्ति
आदेश को आप
पार्टी के प्रवक्ता
है
बाधित करना
को, जो
जिसके ऊपर
चाह रहे हैं।
एक कौम को कायर
प्रताड़ना हुई है।
सुप्रीम कोर्ट में
The sufferer of the crime
कहने का काम कर रहे हैं। हम इनकी कड़े शब्दों में
मंदिर के पक्ष में निर्णय आएगा।
has been criticised by
मैं आज आपको बता
भर्त्सना करते हैं।
you sir.
Court का
देता हूँ, क्योंकि सत्य
कैसे प्रोफेसर आप?
जो फैसला आएगा उसको मान लिया जाएगा, लेकिन जिस तरह का टीवी चैनल में बैठकर ये लोग अमर्यादित भाषा का प्रयोग कर रहे हैं, अमीना जी एक कौम को कुत्ते बिल्ली कहने का प्रयोग कर रही है, और ये भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता एक कौम को कायर कहने का काम कर रहे हैं।
को छिपाया नहीं जा सकता, सत्य को दबा सकते हैं, छुपा नहीं सकते।
ये समाजवादी पार्टी बर्दाश्त नहीं करती है।
एक कौम को नहीं साहब, जिसने अपने आप को सबमिट किया उसको कायर बोल रहा हूं मैं, और मैं आज भी कायम हूं उसके ऊपर।
हम लोग हम लोग इस देश को मानने वाले लोग हैं, हम लोग संविधान को मानने वाले लोग हैं, हम लोग इस देश के कानून को मानने वाले लोग हैं।
जी। देश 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 संविधान यानी कि आइन से चलेगा, देश संविधान आइन से चलेगा।
बलिदान करवाया था ना आपने? आपकी पार्टी के नेता कार सेवकों पर गोली चलवाकर बलिदान दिलवाए थे क्या?
जी आचार्य जी,
क्या इतिहास रहा आपके पार्टी का? पूरा देश
आचार्य जी,
आप भारतीय
जानता है।
आचार्य जी जी आचार्य आचार्य शैलेश तिवारी जी, प्रोफेसर जोशी, विनीत गोयनका जी, अधिवक्ता मोहम्मद अनवर खान साहब, अधिवक्ता मिश्रा जी, अमीना शेरवानी जी, आप लोग सब आए, आप लोगों ने अपनी राय रखी, मुद्दा गरमाया हुआ है।
जनता पार्टी का इतिहास याद दिला दूं, कंधार में आतंकवादियों को छोड़ के आए थे, कंधार में आतंकवादियों को छोड़ के आए थे, ये भारतीय जनता पार्टी का इतिहास है।
लेकिन हाँ, एक बात तो सच है, एक बात सच है कि आखिर मुगलिया झूठ से पर्दा उठने वाला है। वीडियोग्राफी भी होगी, सर्वे भी होगा, अदालत के लिए सबूत भी जुटाए जाएंगे, ऑर्डर ऑर्डर का इंतजार होगा। India Ka Sawal में आज के लिए इतना ही, लेकिन अब जाते जाते आपको एक ऐसा वायरल वीडियो दिखाते हैं जो आपको रुला देगा। आठ मई को मदर्स डे मनाया गया, मां की पूजा का दिन। वैसे भी मां हर एक के लिए पूजनीय है, क्योंकि मां है तो सब है। लेकिन रांची एयरपोर्ट पर ऐसा कुछ हुआ कि जिसने मां शब्द को, जी हां, झकझोर कर रख दिया। अपने स्पेशली एबल्ड बच्चे ने वहां पर जब उसे उड़ान भरनी थी, मां ने एयरपोर्ट पर बेरहमी से उस पर चांटे जड़े, उस पर कई चांटे बरसा दिए, वो भी इसलिए क्योंकि बच्चा विमान में बैठने से इनकार कर रहा था। आपके टीवी स्क्रीन पर ये उस समय की तस्वीर रांची हवाई अड्डे की, जब बच्चे को हवाई जहाज में बोर्ड करना था। सिक्योरिटी होल्ड के बाद एक एरिया होता है जहां पर विमान में आप चढ़ने का इंतजार करते हैं। बच्चे के बच्चे को मां चांटे जड़ती हुई और इसके साथ साथ बच्चा बिलख बिलख कर रो उठता है। जी हाँ, इस पर यह वीडियो वायरल हुआ। वीडियो वायरल होने के साथ साथ ये कहा गया कि एयरलाइंस ने बच्चे को हवाई जहाज में सवार नहीं होने दिया। लेकिन इसके बाद की एक और वीडियो है, ये देखिए, बच्चा, वो मासूम बच्चा, स्पेशली चाइल्ड, स्पेशल चाइल्ड, जो कि परेशान है, बिलख कर रो रहा है, चीख पुकार मचा रहा है, वो कैसे आसमान में सफर कर सकता था? इसी को लेकर ऐसा अंदेशा जताया जा रहा है कि एयरलाइन स्टाफ ने बच्चे और बच्चों के पालक को, बच्चे के पालक को यानी कि माता पिता से आग्रह कर उसे शांत करवाने की कोशिश की, जिसकी वजह से ये तूल पकड़ा। लेकिन ये वीडियो ये बताता है कि सब कुछ हवाई अड्डे पर ठीक नहीं था, बच्चा असहज था क्योंकि बच्चा मां की मार से उत्तेजित हो गया था। जी आज के लिए बस इतना ही। खबरों का सिलसिला India Ka Sawal के बाद लगातार जारी है।